बीबीटी चैनल में साथियों आपका स्वागत है। बनारस से पश्चिमी दिशा में स्थित बभनियाव गांव लगभग 30 किलोमीटर बनारस से है। वहां एक हफ्ते से काशी हिंदू विश्वविद्यालय के पुरातत्व विद्वानों की देखरेख में खुदाई का काम चल रहा है। वहां पे टीला और प्राचीन स्थान था, उसकी खुदाई हो रही है और जैसे जैसे समय बीत रहा है नई नई संभावनाओं का खुलासा हो रहा है और काल के गाल में समय के थपेड़ों से मां पृथ्वी के गर्भ में समाये कालखंड के निर्धारण का प्रयास हो रहा है। ये गांव देखें आप, पूरी तरह से ये टीले पर बसा हुआ है। जिधर आपकी नज़र जाएगी उधर ईंट पत्थर मूर्तियों के टुकड़े ये बिखरे पड़े हैं और अब तो खुदाई के बाद ही निर्धारण हो सकेगा कि यहाँ क्या था। आज हम लोगों ने भी यहाँ पे विजिट किया है आपके लिए। आगे आप इसको देखें आपकी सेवा में। ये पहला गड्ढा है, इसमें से काफ़ी चीज़ें निकली हैं। खुदाई में भाग ले रहे प्रोफेसर ए के दुबे, उन्होंने बताया कि खुदाई के दौरान मिलने वाले अवशेषों को बहुत जल्दी ही अस्थायी तौर पे मौके पे ही रखने के लिए एक छोटा सा संग्रहालय बनाया जाएगा। साथियों, ये जो हम एक स्टेज में बैठे हुए हैं, ये आप देखें, बिल्कुल ये जब वो कंसेप्ट आता है इतिहास में, और डॉक्टर के पी जायसवाल की जो पुस्तक में जो शिवलिंग उन्होंने दर्शाए हैं, ठीक उससे मिलता जुलता है। और दो हज़ार बाईस सौ साल पहले जो पुरातत्व विभाग ने बताया है कि ये बाईस सौ साल के या पहले, तो ठीक ये उस पुष्ट करता है कि ये भारशिव वंश जो शैव थे, थे उनके ज़माने में यहाँ कोई बस्ती रही हो या कोई धार्मिक स्थल रहा हो। तो ये शिव को, इसको आप देखें तो आप देखिए, आपको अंदाज लगेगा। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में भी इस तरह की प्रतिमा उन्होंने निरूपित की है और ये भारशिव वंश की तरफ इशारा करता है जो शैव थे। शैव संप्रदाय के लोग शिव को मानने वालों के यहाँ बहुतायत थी, तो ये ऐसा प्रतीत हो रहा है। और ये सिर्फ सीढ़ी है, ये इन्होंने तो खुदाई फिर काट के अपना बनाया है, लेकिन इसमें जो ईंटें हैं तो आप इसको भी अगर देखेंगे तो शुंग काल के पहले, यानी ईसा से 200 साल पहले, लगभग 2200 साल के, देखिए ये बहुत, ये वृक्ष देखें आप कि इसकी जो साइज है, ये साइज वो बता रही है। पहले जो तमाम यहाँ की जो आबादी थी वो शैव मत को मानती थी, भगवान शिव की आराधक थी। इसकी जब तक खुदाई कंप्लीट होगी तो हो सकता है एक शैव संस्कृति का नया अध्याय इस धरती पे खुले और देखने को मिले। तो ये देखें साहब, ये नया अभी जो गांव है, ये वाइट पूरा देखें आप, उधर दक्षिण दिशा, उधर जाएंगे तो गंगा जी है, और काशी और प्रयाग के बीच में ये है स्थान। उस ज़माने में ग्रैंड ट्रंक रोड तो रही नहीं होगी, तो ये जाने का मार्ग भी रहा होगा। बाकी जो निकले निकले। अभी आगे आपको हम यहाँ जो पहले मूर्तियाँ मिली हैं वो आपको दिखाने चल रहे हैं।
साथियों, हमने गांव के जो सम्मानित लोग हैं
की मूर्ति
हम बता रहे हैं आपको, लिंग दिखाएंगे आपको।
उनसे भी बातचीत किया है।
जी
वो क्या कह रहे हैं उनकी बात को भी ध्यान से सुने, क्योंकि ये तो वहीं के निवासी हैं, सारी चीज़ बता रहे हैं।
वहाँ पहले खोद खोद रहे थे कुआं खोदते खोदते वहाँ शिवलिंग मिला है, मंदिर बनवा दिया गया।
मंदिर बनवा दिया।
अच्छा
हाँ, यहाँ के लोग मतलब कोटेश्वर नाथ के नाम से पूजा होती है उनकी।
चलिए चलिए चलते। तो यादव जी जरा ये जो शिव मंदिर अंदर है, काफ़ी ज़मीन के नीचे हैं, इनके बारे में बताएं, आप तो गांव के हैं।
यहाँ सुनने में आता है कि यहाँ कुआं खोदा जा रहा था।
जी।
एक यहाँ बनिया थे बिंद्रा साहब, वो कुआं खोद रहे थे।
जी। जी।
जब वहाँ शिव लिंग मिल गया तो उसको छोड़ करके दूसरी जगह कुआं खुदवाए और इस उसके बाद इस पर मंदिर बनवा दिया गया।
हम्म, हम्म, जी। हाँ, तो ये बहुत आप लोगों के संज्ञान मतलब आप,
हाँ, पहले की बात है,
बहुत पहले से, बहुत पहले से, पिता जी के बचपन के बात,
जी
हम लोगों की जानकारी में नहीं है।
समय की बात है।
जी जी, बहुत अच्छा
ये करीब सौ डेढ़ सौ वर्ष पहले की बात है।
है। जी।
जय बाबा भोलेनाथ। ये वही शिवलिंग है जहाँ पे कुआं खोदा जा रहा था और जब नीचे गए हैं लगभग दस फीट तो ये भगवान शिव अंदर से प्रकट हो गए, पहले से थे वहाँ विराजमान, तो वो हट गए इनको छोड़ के, और वहाँ पे ऊपर से एक छोटा सा मंदिर बना दिया। बिल्कुल सड़क जो बनी हुई है उससे लगा हुआ ये एक छोटा सा मंदिर है। तो ये यहाँ भी कुछ लोग, गांव के लोग पूजा पाठ करते रहते हैं।
तो बलि बाबा सब रख दिले हैं।
साथियों, गांव के पश्चिम और दक्षिण दिशा में कोने में जमीन के अंदर ये शिवलिंग पड़े हुए थे। किसी किसान का खेत था, बाद में स्नय स्नय वो प्रकट हुए। ये गांव के साथी हैं, ये उसके बारे में डिटेल बता रहे हैं।
शुभ नाम क्या है आपका?
महेंद्र प्रसाद मौर्य और ये हमारे जो है पड़ोसी पनारू राम यादव जी।
जी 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 जी। तो ये जो अभी ये खुदाई चल रही है, तो ये अभी जो ये शिव मंदिर आपने दिखाया है, तो ये ओरिजिनल था पहले ऐसे ही निकला?
हम्म हम्म हम्म। नहीं पहले, हाँ पहले मिट्टी के अंदर था, तो जब पानी बहते बहते सर वो थोड़ा सा दिखा तो कौतूहल बस यहाँ के जो पुजारी थे उनको खोदे, खोदने के बाद ये पूरी मंदिर जो है यहाँ यहाँ निकली हुई है, जैसा कि आप देखें अभी भी फोटो लिए हैं।
अच्छा। क्या है कि ये आपकी ज़मीन में खुदाई चल रही है, तो अपना शुभ नाम बताएं।
जी सर। हमारा नाम सर विवेक कुमार सिंह है, पिता स्वर्गीय आदित्य नारायण सिंह, ग्राम पोस्ट बभनिया, जिला Varanasi.
जी। तो ये जो है डिटेल बतावें इसका खुदाई उदाई के बारे में जितना आपको जानकारी।
जी सर, ऐसा है कि इस ये जो है पुरातत्व वाले जो बी एच यू के थे, तीन चार साल पहले कुछ चेक करते थे तो लोग सोचते थे कि ऐसे ही चेक कर रहे हैं। बाकी इस बार इसको खुदाई के लिए आ, यहाँ आदेश करा लिए प्रोविंशियल और सेंट्रल गवर्नमेंट से।
जी जी जी।
तो भेल कि चलिए भाई खुदाई होगी, प्रधान को जो है लिखित दिए हैं तो अपना ये खुदाई चल रही है।
हम्म हम्म।
हम लोग भी इंटरेस्टेड हैं देखने में कि भाई चलिए कोई बात है, कोई अगर मिल जाता है तो अच्छा है।
बहुत बढ़िया। नहीं, ये जैसा बताया जा रहा है कि लगभग ढाई हज़ार साल पहले कि यहाँ पे कोई मंदिर या कोई किला या कोई आबादी रही है और शैव रहे हैं। चारों तरफ जो पूरे गांव में आपके जो ये सिग्नल दिखाई दे रहे हैं तो भगवान शंकर से रिलेटेड हैं।
जी
तो शैवों का ये बहुत बड़ा गढ़ रहा है। तो बाकी तो आप और जानकारी कुछ और कहना चाहें तो बताएं।
जी, ऐसा है कि इस बार जब जब खुदाई होती है यहाँ पर, तो जिससे कि एक हमारे के मौर्या लोग जो है संडास का गड्ढा खुनवा रहे थे, तो उसमें वो चौड़ा दो दो फुट वाला ईंटा जो निकला और उसमें दराज बहुत अंदर मिल गया कि दस पंद्रह लोग चले गए, उनको डर लगा कि उसको फिर पटवा कर उसको जो है बंद करा दिए कि नहीं भैया यहाँ पर हम संडास नहीं बनवा पाएंगे।
हाँ, अच्छा, वहाँ आगे एक कुआं खोद रहे थे तो उसमें शिव जी निकले।
जी, वो तो बहुत पहले हम लोगों की जानकारी के बहुत पहले की बात है सर।
हाँ, बहुत अच्छा है। तो बहुत बहुत आपको धन्यवाद है।
जी सर, thank you.
साथियों, इन बेजान प्रतिभाओं को आप देखें, कितनी सुंदर कलात्मक हैं, किन हाथों ने इनको तराशा होगा, आज बिखरी पड़ी हैं। गांव वालों ने इनको एक स्थान पे इकट्ठा करके। साथियों, ये जो टुकड़े देख रहे हैं, खुदाई में मिट्टी के बर्तन के ये पात्र मिले हैं, उनके टूटे हुए ये अवशेष हैं, काफ़ी संख्या में यहाँ निकल रहे हैं। इनका हमने चित्र लिया है। और ये सबसे महत्वपूर्ण एक शिलालेख है। इस स्तंभ पे ब्राह्मी भाषा में शिलालेख लिखा गया है। देखिए गांव के हैं, दिखा रहे हैं, ध्यान से इसको देखें। ब्राह्मी भाषा में, और इसको पुरातत्व विभाग और बीएचयू के विद्वान ले गए हैं, इसको पढ़ने का कोशिश कर रहे हैं, देखें क्या निकलता है। ये जो गन्ना से रस निकालने की पहले यही विधि थी, पत्थर के ये कोल्हू हुआ करते थे। ठीक इसी प्रकार के गांव में तीन चार हमें स्थान स्थान पे दिखाई दिए, जिसमें बहुत अच्छी चित्रकारी है। मोर सांप पकड़े हुए हर जगह, इससे लगता है कि ये नागवंशियों का था। देखिए वो सांप पकड़े हुए है। एक जैसे लगता है कि किसी राज्य का चिन्ह भी है, बीच में सूर्य है और इस तरह से बना हुआ है, हाथी है, हाथी पे ये एक शिवलिंग लंबा सा, सामने उधर बांस की कोठी है, खरपतवार खंझाट जिसको आप कहते हैं वेस्ट लैंड, वहाँ पे इस तरह से पड़ा हुआ है ज़मीन के अंदर। तो गांव वाले इस पे भी कभी-कभी कुछ पूजा पाठ कर देते हैं। ये बिल्कुल जंगल जैसा है। गांव के किनारे पूरब दिशा और दक्षिण दिशा के बीच में एक छोटी जगह पे इन्होंने डीह बाबा का ये मंदिर बनाया है। नीचे ये प्रतिमा जो मिली थी उसको इन्होंने उसमें नीचे लगा के एक छोटा सा मंदिर बना दिया है। यहाँ डीह बाबा की पूजा करते हैं। और बाहर ये देखिए ये प्रतिमा बहुत अद्भुत प्रतिमा उसी कालखंड की है, कहीं से टूटा था, नीचे से लाके इसको यहाँ पे स्थापित कर दिया है। बड़ा चबूतरा है और पूजा पाठ होता है। इस तरह से इस गांव के इर्द गिर्द जहाँ भी देखेंगे आप तो ध्वंस आपको देखिए, पत्थर के ध्वंस देखें आप।
आपकी सेवा में हमने बनाया है। अच्छा लगा हो साथियों को, अन्य साथियों को शेयर कर दें, लाइक कर दें। हमारे चैनल पे मेहमान हैं, यानी पहली बार अगर आए हैं तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें। खासकर भारशिव बंशियों से निवेदन है।